FIFA football world cup 2022 Argentina ने फ्रांस को चार दो से हराकर फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 का चैंपियन बना। तो दोस्तों अर्जेंटीना ने फ्रांस को हरा करके फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 का चैंपियन बन गया। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर्स है, आप लोगों को ये जानकारी को ध्यान रखना है। और ये जो है वह कतर में खेला गया है, तो आप लोग इसको भी याद रखेंगे और इनके बारे में सारी चीज़ों को देखेंगे कि यह कब से हुआ, कहाँ हुआ और इसमें जो है प्राइज मनी में क्या-क्या दिया गया और फिर अवार्ड क्या-क्या है इसमें दिया गया, उन सारी चीज़ों को एक एक करके हम लोग देखेंगे। तो चलिए हम लोग बात करते हैं फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 को। तो ये कितना नंबर का संस्करण था, यानी एडिशन कितना था, ट्वेंटी टू, यानी कि बाईसवां संस्करण था। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और ये कहाँ हुआ, तो ये कतर में हुआ है, ये आप लोगों को याद रखना है। साथ ही आप यहाँ पे देखेंगे ये कब से कब तक हुआ, तो ये 20 नवंबर से लेकर के 18 दिसंबर 2022 तक हुआ। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि यह 20 नवंबर से लेकर के 18 दिसंबर 2022 तक हुआ। और ये कहाँ हुआ, तो ये कतर में हुआ। ये तो आप लोगों को याद रखना ही रखना है। साथ ही साथ आप लोग हम लोग यहाँ पे देखते हैं ओपनिंग सेरेमनी कहाँ हुआ, तो ओपनिंग सेरेमनी जो हुआ वो अल वयात स्टेडियम कतर में हुआ। और थीम सॉन्ग इस जो पूरा टूर्नामेंट हुआ उसका जो थीम सॉन्ग क्या था, तो वो हाया हाया यानी कि बेटर टुगेदर था। तो ये आप लोगों को याद रखना है कि बेटर टुगेदर यानी कि हाया हाया ये थीम सॉन्ग है। और टोटल टीम में कितने भाग लिए थे, तो टोटल टीमें जो थी वह ट्वेंटी थर्टी टू यानी कि बत्तीस टीमों ने यहाँ पर भाग लिया। तो ये भी आप लोग को याद रखना कि बत्तीस टीम जो है वह फीफा वर्ल्ड कप 2022 में भाग लिए थे। उसके बाद है यहाँ पर देखिए टोटल स्टेडियम में जहाँ पर खेल हुआ तो वह आठ स्टेडियम था जहाँ पर पूरे मैच खेले गए। और कुल मैच कितने खेले गए, तो वो सिक्सटी फोर मैचेस खेले गए फाइनल मैच सहित में, यानी कि फाइनल मैच को भी मिला दिया जाए तो ये टोटल सिक्सटी फोर मैच हुए। और टोटल गोल कितने हुए, स्कोर हुए कितने, तो वन सेवेंटी टू गोल्स हुए टोटल गोल्स, यानी पूरा टूर्नामेंट में देखा जाए तो एक सौ बहत्तर गोल हुए। ये आप लोग याद रखेंगे। इसके बाद है जो पहला मैच है वह कतर और इक्वाडोर के बीच में अल वयात स्टेडियम कतर में हुआ था। ये जो फर्स्ट मैच था वह जो है मेजबान टीम कतर और इक्वाडोर के बीच में हुआ था अल वयात स्टेडियम में। तो ये आप लोग अच्छी तरीके से याद रखेंगे। इसके बाद है आगे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोगों को ये जानकारी को भी ध्यान रखना। फाइनल मैच की बात करते हैं तो फाइनल मैच जो हुआ वह अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच में हुआ, लुसेल स्टेडियम कतर में। ये अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच में हुआ। और फाइनल मैच में जो हुआ वह दोनों टीमें तीन तीन की बराबरी पर थी। दोनों टीम यानी कि फ्रांस और अर्जेंटीना दोनों ने तीन तीन गोल किए थे, लेकिन बाद में पेनल्टी शूटआउट में चार दो से अर्जेंटीना ने फ्रांस को हराकर फुटबॉल विश्व कप 2022 का चैंपियन बन गया। लेकिन बाद में पेनल्टी शूटआउट हुआ जिसमें से अर्जेंटीना ने चार गोल किए और फ्रांस ने दो गोल किए, यानी कि चार दो से अर्जेंटीना ने फ्रांस को हरा दिया और फुटबॉल विश्व कप 2022 का एक नया चैंपियन बन गया अर्जेंटीना। तो ये याद रखेंगे चार दो से ये पेनल्टी शूटआउट में जीत गया। अब देखते हैं यहाँ पर विनर कौन है, तो विनर बन गया आप लोगों का अर्जेंटीना और रनर अप रहा फ्रांस, यानी कि विजेता team champion team Argentina, runner up France. तीसरे नंबर की जो टीम रही वह क्रोएशिया रही और चौथे नंबर में जो रही चौथे पोजीशन पर वह मोरक्को रही। तो ये भी ध्यान रखेंगे कि जो अर्जेंटीना है वह वर्ल्ड कप विजेता हुआ, रनर अप फ्रांस, तीसरे नंबर पर क्रोएशिया और चौथे नंबर पर मोरक्को रहा। अब बात करते हैं यहाँ पर प्राइज मनी की। तो प्राइज मनी में विनर को मिल गया बयालीस मिलियन डॉलर और रनर अप को तीस मिलियन डॉलर। तो ये बहुत ज़्यादा ध्यान रखेंगे कि विनर को 42 मिलियन डॉलर की राशि दी गई और साथ ही साथ रनर अप को 30 मिलियन डॉलर मिल गया है फीफा की ओर से इस वर्ल्ड कप में। इसके बाद है अवार्ड क्या क्या दिए गए, तो अवार्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहीं से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर अवार्ड है गोल्डन बूट जो पुरस्कार मिले वो कालियन एम्बापे फ्रांस को मिला, जो कि आठ गोल किए थे, यानी सर्वाधिक गोल स्कोरर रहे इस पूरे टूर्नामेंट में कालियन एम्बापे, तो इनको गोल्डन बूट का अवार्ड मिला। गोल्डन बॉल का अवार्ड मिला लियोनेल मेसी को, यानी कि सात गोल इन, इनको द्वारा किया गया था, तो इसी कारण से इन्हें गोल्डन बॉल का अवार्ड दिया गया लियोनेल मेसी को। गोल्डन ग्लव्स का पुरस्कार मिला एमिलियानो मार्टिनेज को, तो एमिलियानो मार्टिनेज को मिला है गोल्डन ग्लव्स का पुरस्कार। साथ ही साथ आप देखेंगे तो यहाँ पर यंग प्लेयर जो मिला पुरस्कार वो एंजो फर्नांडीज को मिला, वो एंजो फर्नांडीज को मिला है यंग प्लेयर का खिताब यानी अवार्ड मिला है। और फेयर प्ले अवार्ड जो मिला वो इंग्लैंड की टीम को मिला, तो ये भी ध्यान रखेंगे कि फेयर प्ले अवार्ड जो है वह इंग्लैंड की टीम को मिला है। दोस्तों यहाँ पर ये जो है गोल्डन बॉल, गोल्डन ग्लव्स और यंग प्लेयर, ये जो तीनों हैं ये अर्जेंटीना के खिलाड़ी हैं, ये अर्जेंटीना के खिलाड़ी हैं, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। लियोनेल मेसी, एमिलियानो मार्टिनेज और एंजो फर्नांडीज, ये तीनों अर्जेंटीना खिलाड़ी हैं जिनको गोल्डन बॉल, गोल्डन ग्लव्स और यंग प्लेयर का पुरस्कार मिला। और फेयर प्ले जो है वो इंग्लैंड की टीम को मिला, ये भी आप लोग ध्यान रखें, यहीं से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, तो ये वी वी आई है और करंट अफेयर्स में आप लोगों को ये याद रखना है। अब बात कर लेते हैं आगे में कुछ और चीज़ें हैं। मेसी दो बार गोल्डन बॉल अवार्ड जीतने वाले पहले खिलाड़ी बने, तो लियोनेल मेसी जो है दो बार गोल्डन बॉल का अवार्ड जीत गए हैं और इस प्रकार ये पहले खिलाड़ी यानी कि फर्स्ट नंबर के खिलाड़ी बन गए हैं जिनको दो बार गोल्डन बॉल अवार्ड मिला है। अर्जेंटीना का यह तीसरा फुटबॉल विश्व कप टाइटल है, तो इस प्रकार से यहाँ पर तीसरी बार विश्व कप जीतने वाला टीम रहा अर्जेंटीना, तो ये अर्जेंटीना का तीसरा फुटबॉल विश्व कप था जो जीत गया था। सर्वाधिक फुटबॉल विश्व कप जीतने वाला देश ब्राजील है। ब्राजील आप देख रहे हैं कि यहाँ पांच टाइटल्स जीत करके सबसे ज़्यादा फुटबॉल विश्व कप जीतने वाला देश है। तो ब्राजील जो है वह पहले नंबर का देश है जो सबसे ज़्यादा फुटबॉल विश्व कप जीता है और तीसरी बार यह अर्जेंटीना का यह विश्व कप टाइटल है। अब बात करते हैं आगे, थोड़ी सी और जानकारी है तो इसको भी देख लेते हैं।
Closing ceremony Lusail stadium Qatar में हुआ। जो क्लोजिंग सेरेमनी हुआ यह कतर 2022 का फुटबॉल विश्व कप फीफा वाला, तो इसका जो है क्लोजिंग सेरेमनी हुआ लुसेल स्टेडियम कतर में। अब नेक्स्ट बात करते हैं next FIFA football world cup जो कि 2026 में होना है, वह होगा यूएसए, कनाडा और मेक्सिको। ये तीनों ही देश मिल करके ये नेक्स्ट फुटबॉल विश्व कप जो है 2026 में होना है, तो उसका होस्ट करने वाले हैं ये तीनों देश, यूएसए, कनाडा और मेक्सिको। फीफा का फुल फॉर्म याद करते हैं, federation international de football association. तो इसका फुल फॉर्म होता है federation international de football association. इसका स्थापना हुआ 1930 में, यानी कि इसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ 1930 में। हेडक्वार्टर इसका मुख्यालय है ज्यूरिख न्यू स्विट्जरलैंड में। इसका जो हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है वह है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। और फीफा के जो है वर्तमान में अध्यक्ष जो है, प्रेसिडेंट जो है वह जियानी इन्फेंटिनो है। ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो है प्रेजेंट में इनका जो हेडक्वार्टर मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और प्रेसिडेंट जो है वह जियानी इन्फेंटिनो है। तो ये आप लोग याद रखेंगे। और जो है नेक्स्ट फुटबॉल विश्व कप होगा 2026 वाला, वो होगा यूएसए, कनाडा और मेक्सिको में। तो ये आप लोग साथ ही साथ में ध्यान रखेंगे। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अवार्ड्स, जो कि golden boot, golden ball, golden gloves और यंग प्लेयर, ये मैंने आप लोगों को बता दिया, तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे ही। साथ ही साथ यहाँ पर जो है कितने मैच हुए थे, कहाँ हुए थे और गोल कितने हुए थे, वे सब सारी चीज़ें भी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इन सारी चीज़ों को याद रखेंगे। लेकिन अर्जेंटीना ने अभी फ्रांस को 4-2 से हराकर फुटबॉल विश्व कप 2023 2022 का जो है चैंपियन बन गया, ये आप लोग अच्छे तरीके से ध्यान रखेंगे। यही था कतर में जो है खेला गया यह विश्व कप 2022 वाला, तो ये आप लोग याद रखेंगे।